दोस्तों आज फिर आपके लिए एक प्रैक्टिकल नॉलेजेबल वीडियो लेके आया हूँ, जो आपको यूट्यूब पे भी मोस्टली नहीं मिलेगी। टनल पे आज हमारी वीडियो रहने वाली है। टनल के बारे में सीखोगे आप, प्रैक्टिकली आपको बताऊंगा कि जो Gantry होती है उसकी फॉर्म वर्क होती है जिससे टनल की लाइनिंग की जाती है, गोलाई की जाती है, वो क्या फॉर्म वर्क होती है, उसमें क्या क्या चीज़ें होती हैं। एक जो एग्जीक्यूशन इंजीनियर होता है टनल में उसका क्या काम रहता है। जो Steel fibre यूज़ किया जाता है, मतलब उसमें कंक्रीट में सरिया मोस्टली यूज़ नहीं किया जाता, उसमें फाइबर यूज़ किया जाता है, 3D 4D 5D, वो सब चीज़ें मैं इस वीडियो में आपको बताऊंगा। फिर हम बात करेंगे जो रॉक बोल्टिंग होती है वो क्या होती है, NATM method क्या है, पूरा टनल के बारे में एक फुल फ्री इंटर्नशिप बोलो, पूरा नॉलेज आपको इस वीडियो में मिलेगा। बस आपको वीडियो कंप्लीट देखनी है, उससे पहले प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब कर लो और बेल आइकन ज़रूर दबा लो। में जो Gantry हम जो ट्रैवलिंग फॉर्म वर्क यूज़ करते हैं उसका मैं आपको बताने वाला हूँ। आपको ये यूट्यूब पे कहीं नहीं मिलेगा कि क्या चीज़ है Gantry. आपने सबने अपनी डिग्री के दौरान सबने डिज़ाइन किया होगा Gantry का। हर एक बंदा जो सबसे लंबा डिज़ाइन रहता था Gantry का वो 14-14 पेजेस का रहता था, तो वो भी चीज़ है, वहीं से आपको याद आ गया होगा। तो ट्रैवलिंग फॉर्म वर्क की मैं बात करने वाला हूँ। देखो टनल में कंक्रीट किया जाता है, वो किसकी हेल्प से किया जाता है? जो अगर लाइनिंग हम जिसे बोलते हैं, लाइनिंग क्या है, जो लास्ट लेयर होती है, जैसे आपने स्टार्टिंग में देखा ना कंक्रीट हुआ हुआ, जो आपको जब भी टनल में से आप निकलोगे तो आपको जो लास्ट फेज दिखता है उसको हम लाइनिंग बोलते हैं। तो लाइनिंग किसकी हेल्प से किया जाता है? जो ट्रैवलिंग फॉर्म वर्क होती है जिसे हम Gantry बोलते हैं उससे किया जाता है। आज जो सामने आप Gantry देख रहे हो, काफ़ी टाइप की Gantry आती है, अभी डिपेंड होता है कि टनल किस टाइप का है, उस टाइप से Gantry को डिज़ाइन किया जाता है। 3 से 12 मीटर डाया तक, 3 से 12 मीटर डाया तक ये गैंट्रीज डिज़ाइन की जाती हैं। स्टैंडर्ड साइज जो है उससे बड़े भी होगी तो कर दी जाएगी। तो इसका क्या बेसिक रहता है, इस कैसे वर्क करती है, कैसे कंक्रीट होता है, क्या क्या चीज़ें ध्यान देनी है एज ए सिविल इंजीनियर। जब आपका टनल में काम लग गया बाई चांस, वहाँ आपको एज ए साइट इंजीनियर क्या इसमें कंक्रीट करवाते टाइम ध्यान देना है। सबसे पहले बड़ी बेसिक चीज़ें होती हैं। सबसे पहले कर्ब या जिसे हम किकर बोलते हैं वो किया जाता है, वो जब हो जाए फिर रेलिंग डाली जाती है। जैसे ट्रेन चलती है ना, वैसे इसके सामने आप देख रहे हो दोनों तरफ इसको वैसे व्हील होते हैं जैसे ट्रेन के लिए होते हैं, तो रेलिंग डाल दी जाती है। रेल्स जो रेल होती है ये सामने मैं दिखाता हूँ, ये नीचे आपको दिख रही होगी, ये डाल दी जाती है। फिर उसके बाद इसको मूवमेंट की जाती है उसी के ऊपर, रेल्स के ऊपर, ठीक है, मूवमेंट की जाती है। और फिर हाइड्रोलिक जैक्स होते हैं जो वो बंद खुलते हैं, वो लॉक हो जाते हैं जितनी पोजीशन पर चाहिए। उसके बाद क्या करते हैं सर्वेयर पॉइंट मार देता है कि प्रॉपर है, मतलब Gantry अच्छे से फिट हो गई। तो उसके बाद कंक्रीट किया जाता है। अगर मैं बात करूं इसमें क्या होता है, देखो कहीं से इनलेट तो चाहिए कंक्रीट जाने के लिए, बाकी तो TM boom प्लेसर का काम है। तो बूम प्लेसर नहीं, इसमें जो रहता है कंक्रीट डालने के लिए पंप, वो तो 3 इनलेट होते हैं कंक्रीट के, दो दोनों साइड, दो ऊपर, मतलब ऐसे इनलेट बनाए होते हैं कि पूरे प्रॉपर वे से कंक्रीट उसमें जाए। और इसमें वाइब्रेटर्स या विंडोज़ जो होती हैं वो मिनिमम हर एक में 15 या 12 तो होती होती हैं, उससे बाकी डिज़ाइन पे डिपेंड है। और इसमें जो कंक्रीट की लाइनिंग में कितना टाइम लेते हैं, मतलब अगर हम बात करें सेटिंग टाइम 15 घंटे के बाद आप Gantry खोल सकते हो, 12 घंटे के बाद खोल देते हैं, जैसे 12 आवर के बाद Gantry को खोल के आगे शिफ्ट कर सकते हैं, लेकिन शिफ्ट होती नहीं है, बड़ा प्रोसेस होता है, ठीक है। और इसमें वाइब्रेशन जो करनी है, इसमें वाइब्रेटर्स फिक्स होते हैं, पहले ही लगे होते हैं वाइब्रेटर्स। अगर आप देखो आपको दिख रहा होगा, क्योंकि ये थोड़ा कंजेस्टेड सा एरिया होता है, बड़ा दिखना कम है। तो इसमें वाइब्रेटर्स होते हैं जिनको 15 से 20 सेकंड ही मारना होता है, उससे ज़्यादा वाइब्रेट कभी नहीं करना है, ये हमेशा ध्यान रखना है, बहुत क्रूशियस वो है। 15 से 20 सेकंड तक हर एक वाइब्रेटर को वाइब्रेट करना है, उसके बाद बंद कर देना है। और सेटिंग टाइम हम 15 आवर मैंने आपको जैसे कहा। तो ये होल प्रोसेस होता है लाइनिंग का। लाइनिंग डिपेंड होती है कि आपकी कितनी mm है, मिनिमम 350 mm लाइनिंग करते ही करते हैं टनल में। और जो सामने आप टनल देख रहे हो, ये टनल जम्मू एंड कश्मीर में बन रहा है, 12 जो लिंकअप हो रहा है रोड को, रेल को लिंकअप किया जा रहा है कश्मीर से। और इसका जो मतलब डाया, ये हम बात करें, ये 7 मीटर है, साथ में एक मेन टनल है और एस्केप टनल है। ये मेन टनल की Gantry है और यही वर्क वहाँ चल रहा है इरकॉन के अंडर। ये बेसिक था, जो Gantry होती है वो ट्रैवलिंग फॉर्म वर्क होता है, जो आगे आगे चलते जाती है वो कंक्रीट करते जाती है। और इसकी लेंथ की मैंने आपको बात नहीं की, ये 12 मीटर लंबी है। वो डिपेंड होता है कितनी लंबी आपको चाहिए, उसी हिसाब से डिज़ाइन होता है हर चीज़ का। तो ये 12 मीटर लंबी थी, 7 मीटर इसका डाया था। और भी कुछ चीज़ें हैं जो बेसिकली आपके लिए मैंने एक टनल की खुद अरेंज करवाई आप लोगों के लिए कि आप लोग सीखो, एक विजिट अरेंज करवाई। तो उसी के दौरान का ये वीडियो है, वो ज़्यादा क्लिप्स वहाँ लेने नहीं देते हैं, इसलिए जितना पॉसिबल था उतना मैंने आपके लिए कर दिया है। I hope आपको थोड़ा बेसिक समझ आ गया होगा कि Gantry होती क्या है, मूवमेंट कैसे करती है, इसमें क्या क्या चीज़ें ध्यान रखनी होती हैं। और भी, और कंक्रीट की बात करें तो M3020 concrete वहाँ यूज़ हो रहा था। और steel fibre
Steel fibre concrete क्या होता है, कहाँ हम यूज़ करते हैं। सामने आप टनल देख रहे हो, उसका जो कंक्रीट हो गया है उसको हम लाइनिंग बोलते हैं, उसमें भी Steel fibre कंक्रीट यूज़ हुआ है। मैं आपको बताऊंगा इंडिया में कौन कौन से प्रोजेक्ट है यहाँ ये प्रोसेस होता है, उसकी सब स्पेसिफिकेशन आपको बताने वाला हूँ। और मैं बताऊंगा फेरो सीमेंट क्या होता है। मतलब दो टॉपिक आज हमारे होने वाले हैं, काफ़ी ज़्यादा इंपॉर्टेंट होने वाले हैं इंटरव्यू में भी, और एज ए सिविल इंजीनियर वो चीज़ आपको पता भी होनी चाहिए, काफ़ी इंपॉर्टेंट है। कंप्लीट वीडियो देखना स्टार्ट करते हैं।
काफ़ी दिनों से मेरा मन था इस टॉपिक पे वीडियो लाने में, क्योंकि ये टॉपिक काफ़ी ज़्यादा इंपॉर्टेंट है और मेरे को एक अच्छा लग रहा है बताने में आपको, क्योंकि इसमें आज मैं काफ़ी डिटेल आपको बताने वाला हूँ। पहले बात करते हैं Steel fibre कंक्रीट की कि Steel fibre कंक्रीट हुआ क्या। देखो Steel fibre ये हमने कंक्रीट बनाया एक, जिसमें हमारा क्या आ गया, सैंड, एग्रीगेट, फिर हमारा इसमें वाटर, प्लस इसमें हम करते हैं Steel fibre यूज। यो आपको ऊपर दिख रहा भी होगा, पिक भी मैंने साथ में रखी है जिनको नहीं पता है Steel fibre के बारे में। तो इसमें क्या होता है, इस कंक्रीट में कभी भी हम जो सरिया आपने देखा होता है वो सरिया यूज नहीं करते। अगर हमारी कोई भी स्लैब भी होगी ना, पहले हम क्या करते हैं सरिया बांधते हैं, फिर उसके ऊपर कंक्रीट करते हैं। लेकिन इसमें क्या होता है, डायरेक्ट ये तीन मिक्सचर आप सीधा उसमें डाल देते हो, प्लस सीमेंट, सॉरी, ये मिक्सचर उसमें सीधा डाल देते हो। अभी मैं बात करता हूं ये मेनली कहां कहां किया जाता है। टनल्स हो गए ना जो, जैसे मैंने स्टार्टिंग में आपको टनल दिखाया, उसकी लास्ट लेयर ये होती है लाइनिंग, ये वेरी करती है 350 mm से 550 mm तक। इसमें क्या करते हैं टनल्स में, ये यही जो Steel fibre कंक्रीट होता है वो यूज किया जाता है। इवन अगर मैं नॉर्थ इंडिया की बात करूं, सबसे ज्यादा टनल उधर ही बन रहे हैं जम्मू एंड कश्मीर में, तो वहां पे KRCL जो भी कोंकण रेलवे टनल बना रही है वो सब में क्या यूज हो रहा है, Steel fibre कंक्रीट, जो M30 20 mainly use करते हैं। M30 वो ग्रेड आ गया कंक्रीट का, 20 एग्रीगेट आ गया। जहां बगलीहार आपने नाम सुना ही होगा, हाइड्रो प्रोजेक्ट है जो, उसमें भी यही चीज यूज की जा रही है। इसकी मैं सब स्पेसिफिकेशन बताने वाला हूं, कितने MQ में क्या डलता है, क्या स्ट्रेंथ होती है, कितने टाइप का फाइबर होता है, कितनी एलोंगेशन, मतलब इस वीडियो में आपको खूब सारा नॉलेज मिलने वाला है Steel fibre पर, पूरे कॉन्सेप्ट क्लियर होने वाले हैं आपके। मतलब नॉर्थ इंडिया में जो भी टनल बन रहे हैं ना, मतलब अप्रोक्स 9 to 10 structure, बड़े बड़े स्ट्रक्चर वो Steel fibre कंक्रीट से हो गए हैं। मतलब उसमें कोई यूज नहीं किया सरिये, रॉड कोई यूज नहीं किया कि 30-32 mm का सरिया या 25 mm का सरिया, इसकी स्ट्रेंथ भी उसके बराबर होती है। मैं स्ट्रेंथ की भी बात करने वाला हूं आगे। अभी हम स्टार्ट करते हैं इसका, मैं बताता हूं इसके टाइप बताता हूं पहले आपको, टाइप क्या क्या रहते हैं इसके, आपको पिक दिखते जाएगी ऊपर। देखो इसका 3D आता है, 4D आता है, और भी काफी मेनली 5D आता है। ये तीन टाइप देखने को मिलते हैं। अगर इनकी हम स्ट्रेंथ की बात करें, मैं इसकी एग्जांपल भी दूंगा, 1000 न्यूटन क्या स्ट्रेंथ कहाँ काम आएगी और mm स्क्वायर, इसकी 1650 न्यूटन पर mm स्क्वायर, इसकी 2300 न्यूटन पर mm स्क्वायर। देखो अगर हम एक स्लैब बनाते हैं, ठीक है, एक हमारी ग्रेड स्लैब चल रही है, पेमेंट चल रही है रोड की, ये हमने पेमेंट डाल दी, इसमें वो Steel fibre थोड़ा थोड़ा है। इसमें मैं बता दूं आपको दिखता कैसे है, ये ऐसे होता है Steel fibre, और जो 5D होता है वो थोड़ा ऐसे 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 होता है, ठीक है। तो इसमें Steel fibre डाल दिया, अगर पड़ा ऊपर से लोड तो ये Steel fibre ये होगा, यहां से अगर क्रैक आया तो Steel fibre क्या होगा, ये पकड़ के रखेगा 1000 न्यूटन। अगर हमने 2D use किया होगा, इसमें एक ही हुक होती है, ऐसे ऐसे होता है एक, 4D में दो हुकें होती हैं, ऐसे ऐसे ऐसे, और इसमें तीन होती हैं। तो इसमें पड़ा तो ये पकड़ के रखेगा थोड़ी देर तक, फिर मतलब कर जाएगा। अगर हम 4D use करते हैं, दो हुकों के उनके सीधे होते में टाइम लगेगा, क्रैक होने नहीं देगा। इसमें फ्लेक्सुरल स्ट्रेंथ कितनी ज्यादा होती है आप देख सकते हो। मैं अगर फ्लेक्सुरल स्ट्रेंथ की बात करूं वो काफी ज्यादा होती है। मैं आगे पूरा क्लियर आपको करने वाला हूं डिजाइन के साथ, ठीक है। अगर हम 5D इसमें यूज करते हैं तो वो टूटना मुश्किल ही हो जाता है, क्योंकि ये सीधी होती नहीं है। और इसकी अगर हम एलोंगेशन की बात करें, मतलब अगर इस पे हम खिंचाव डालें, दोनों पे खींचें इसको, तो इसकी एलोंगेशन जो होती है वो काफी ज्यादा होती है। 5 से 35% ये एलोंगेशन होती है इसमें, मतलब ये 35% खींच सकता है, टूटता नहीं है, इतनी ज्यादा एलोंगेशन इसमें होती है। आगे बढ़ते हैं, अभी हम बात करेंगे इसकी 1 m³ अगर हम माल बनाते हैं, मतलब कंक्रीट बनाते हैं, फिर मैं क्लियर कर देता हूं। Cement sand aggregate, cement sand aggregate water plus जो हमारा Steel fibre होता है। एक काफी इंपॉर्टेंट टॉपिक है जो Steel fibre होता है। तो अगर हम Steel fibre की बात करें तो उसका प्रोपोर्शन क्या रहता है, मतलब अगर 1 m³ concrete होगा तो उसमें 0.036% से टू 5.61% उसमें हमारा Steel fibre यूज किया जाता है। इतना एक मतलब वॉल्यूम के हिसाब से, इतने वॉल्यूम के हिसाब से कितना 0.36 से 56.1 तक किया गया है। और अगर हम 0.36% यूज करते हैं तो उसकी फ्लेक्सुरल स्ट्रेंथ, मतलब स्ट्रेंथ कितनी बढ़ जाती है, 10%, कितनी 10% कंक्रीट की। अगर हम 5.6% करते हैं तो कितनी बढ़ जाती है, 120%, मतलब डबल उसकी स्ट्रेंथ हो जाती है, डबल से ट्रिपल, 100 गुना, 120 गुना स्ट्रेंथ उसकी हो जाती है अगर हम 5.61 फ्लेक्स उसमें कंक्रीट में फाइबर मैश यूज करते हैं। क्लियर। अभी बात करते हैं हम इसके डिजाइन की कि इसमें डलता क्या क्या है। तो अगर सीमेंट की बात करें तो 350 kg to 550 kg पर m³ cement डलता है। ये डिपेंड करता है डिजाइन पे। अगर हम बात करते हैं इसमें जो जनरल यूज, अगर हम जैसे मैंने पीछे तो बताया आपको कि कितना होता है 0.36% से लेके 5.6%, लेकिन अगर हम जनरल यूज करें तो 10 kg mash आपको यूज करना है उसमें कंक्रीट में कितना 10 kg पर m³ आपको यूज करना ही करना है। बाकी ये डिजाइन पे डिपेंड होता है। अगर हम बात करें फाइबर का साइज क्या रहता है, जो स्टील मैश आपने स्टार्टिंग में देखा भी 0.25 mm to 1 mm। इस पे मैंने प्रोजेक्ट बनाया था, इसलिए मेरे को ये काफी याद है क्योंकि इसमें मैंने प्रोजेक्ट कर चुका हूं। हमने एक फाइबर डिजाइन किया था जब मैं अपने डिग्री के दौरान हमने एक फाइबर बनाया था। इससे हमने 3-4 किस्म के रेशो यूज करके एक बीम बनाया था, उस पर हमने टेस्ट किया था, उसी के रिजल्ट मैं आपको बता रहा हूँ। 0.25 mm to 1 mm ये हो गया। और लेंथ कितनी यूज की थी हमने फाइबर की, वो बेसिकली आती भी है 25 to 35 mm उसकी लेंथ आती है। मतलब एक अच्छा एक टॉपिक था आपको लिए कि जिसमें फाइबर मैश हम क्यों यूज करते हैं। काफी टनल्स हैं, काफी प्रोजेक्ट है जिसमें ये यूज किया जा रहा है। आप कहीं भी किसी construction में जाओगे, इवन जो लॉन्गेस्ट रोड टनल है अभी चनैनी नाशरी टनल जो J&K में है, जम्मू एंड कश्मीर में, उसमें इवन यही यूज किया गया है और एक काफी अच्छा प्रोजेक्ट है। कभी टाइम लगा तो मैं आपको विजिट करवाऊंगा उसमें, ठीक है। तो ये हो गया हमारा Steel fibre मैश का। अभी बात करते हैं हम फेरो सीमेंट की। जैसे मैंने आपको बात की थी कि मैं आपको फेरो सीमेंट के बारे में भी बताने वाला हूँ। ये दो टॉपिक मेरे काफी करीब थे, काफी इन पे, क्योंकि मैंने इन पे प्रोजेक्ट किया हुआ तो मेरे को था कि मैं आपको बताऊं। तो फेरो सीमेंट क्या होता है मैं आपको क्लियर करता हूं। एक सरिया होता है, सरिया यूज कर, इसमें सरिया, स्टील एंड वायर मैश। पहले मैं बता देता हूं, फिर प्रोपोर्शन वगैरह बताऊंगा क्या होता है। ये स्टील है रखा हमने, ये स्टील की यूज किया, फिर इसमें इस तरह वायर मैश यूज की जाती है। इससे काफी डैम हो गए, टंकियां हो गई, शिप्स हो गई, काफी चीजें बनती है। ये दोनों तरफ वायर मैश। फिर यहां पे हम क्या करते हैं, सैंड प्लस सीमेंट का और छोटा कभी कभी एग्रीगेट डालते हैं 4 mm, छोटा छोटा, मतलब बेसिकली दोनों का मिश्रण होता है सैंड प्लस सीमेंट का। और प्रोपोर्शन क्या रहता है उसका, 1:5 to 2:5। 1 हो गया सीमेंट सैंड, सीमेंट सैंड। तो इसका क्या किया जाता है, जहां तो शॉर्ट क्रीट मतलब फोर्स से मारा जाता है प्रेशर के साथ, जहां तो ऐसे प्लस्तर जैसा पूरा फिल कर दिया जाता है इसको दोनों तरफ से, इधर भी मैश होती है, इधर मैश, बीच में सरिया, इसको कर दिया जाता है। इससे काफी ज्यादा डैम वगैरह भी बनाए जाते हैं। आर्च डैम आपने देखे होंगे, वो बनाए गए हैं छोटे छोटे गाँव में, जिससे क्या है पानी रोक के वो पानी यूज करते हैं क्योंकि सूखा बहुत पड़ता है, तो वो किया गया है, टंकियां बनती हैं। तो एक अच्छी टेक्नोलॉजी है। फेरो सीमेंट क्या होता है, वायर मैश यूज की जाती है, जो आपने देखी होगी मुर्गा जाली जो, लेकिन उसमें काफी ज्यादा स्पेसिंग होती है, बड़ी मोटी वाली होती है, गॉज उसका मोटा होता है, तो वो यूज की जाती है। और सरिया यूज किया जाता है, कितना मतलब 3 से 8 mm जिसका डाया रहता है वो सरिया इसमें यूज़ किया जाता है। और सीमेंट OPC use किया जाता है और एक अच्छा मिश्रण बनता है, अच्छी स्ट्रेंथ वाला एक पूरा एक वॉल जैसे बन जाती है फेरो सीमेंट की। मतलब सरिया डाला, दोनों तरफ वायर लगा ली, वायर मेश लगाई, फिर इसमें सीमेंट और sand plus admixture plus water का मिश्रण बना के इसमें डाल दिया, एक प्लस्तर जैसे कर दिया इसको। तो वो प्रोसेस को हम क्या बोलते हैं, फेरो सीमेंट का एक प्रोसेस होता है, एक टेक्नोलॉजी, एक मेथड है, काफ़ी अच्छा मेथड है, यूज़ किया जाता है।
NATM new Austrian tunnelling method के बारे में आप लोगों ने सुना ही होगा, लेकिन उस पर एक टर्म, एक बेसिक चीज़ उसमें जो यूज़ होती है उस पर हमारा वीडियो है, रॉक बोल्टिंग या रॉक एंकरिंग जिसे कहते हैं। तो वो मैं आज आपको दिखाऊंगा और उसका मतलब इम्पोर्टेंस बताऊंगा, क्यों हम वो रॉक बोल्टिंग करते हैं। सॉइल नेलिंग के बारे में सबने सुना ही होगा, जो सॉइल नेलिंग आपने देखी भी होगी, जहाँ जहाँ पहाड़ होते हैं वहाँ पे मिट्टी को रोकने के लिए एक बोल्ट जैसा यूज़ किया होता है सॉइल में, फिर उसके ऊपर शॉर्टक्रीट किया होता है। वैसा ही कुछ फंडा है रॉक एंकरिंग का या रॉक बोल्टिंग का बोले हम, जो NATM method में यूज़ किया जाता है। इवन NATM में नहीं, कोल माइनिंग जहाँ टनल्स होते हैं तो उनमें भी वो किया जाता है। तो चलो मैं आपको दिखाता हूँ रॉक बोल्ट या रॉक एंकरिंग होता क्या है। सामने आप जो देख रहे हो एक टनल है तो जिसमें शॉर्टक्रीट हुआ है, ये प्रोसेस फुल रहता है। इसमें मैंने एक ब्लॉग लिखा था, मैं डिस्क्रिप्शन में दे दूँगा ब्लॉग, वो उसमें मैंने पूरा प्रिंसिपल बताया था कि कैसे हम वो NATM method work करता है, कैसे उसके स्टेप बाय स्टेप प्रोसेस रहता है। तो उसी में एक रॉक बोल्टिंग भी है, तो उसी का मैं दिखा देता हूँ। ये सामने जो आप देख रहे हो पॉइंट जैसे थोड़ा डार्क है, देखने में थोड़ी दिक्कत हो रही होगी, लेकिन ये क्या है, रॉक एंकरिंग, या इसको हम बोलते हैं रॉक बोल्टिंग। तो होता क्या है, जब भी मतलब टनल का एक्सकेवेट हो रहा होता है, NATM method होता है, ब्लास्टिंग होती है, उसके बाद लूज निकलता है, उसके बाद एक लेयर शॉर्टक्रीट की होती है, फिर LG lattice girder डाला जाता है, तो उसी के बाद रॉक बोल्टिंग होता है। रॉक बोल्टिंग का करने का मेन फंडा क्या है, क्यों किया जाता है, वो मैं आपको थोड़ा क्लियर करता हूँ। तो वो फुल्ली पैक हो जाती है किस्म से, मतलब अगर लूज़ है कहीं उसमें एक्स्ट्रा चीज़ घुसाओगे तो वो टाइट पैक हो जाएगी अपने आप ही। तो वही पर्पस है, वही फंडा है इसमें, तो इसलिए रॉक बोल्टिंग किया जाता है। और ये रॉक का जो लेंथ रहता है वो 1500 mm से 2 मीटर तक होता है, और इनकी जो प्रोवाइड करनी है सेंटर टू सेंटर 15 मीटर, 1500 mm और 2 मीटर के इर्द गिर्द होता है। कहीं जगह 1 मीटर भी प्रोवाइड किया जाता है, डिपेंड होता है कितना लूज एरिया है। तो मेन पर्पस वही रहता है। इसमें मैंने ब्लॉग लिखा है, वो आप अगर पढ़ोगे तो आपको पूरा NATM method समझ आ जाएगा कि कैसे कैसे स्टेप बाय प्रोसेस होता है। तो उसका मैं डिस्क्रिप्शन में लिंक दे दूंगा ब्लॉग का, आप ब्लॉग पढ़ो, काफ़ी अच्छा है, क्योंकि NATM की काफ़ी डिमांड है, अभी टनलिंग का काफ़ी काम है, तो आपका स्कोप हो सकता है इसमें। तो इस बेसिक टॉपिक में लेके आया हूँ। अभी मैं Gantry और इसका थोड़ा ड्राइंग आपको दिखाऊंगा टनल का कैसे रहता है। Thank you guys, अगर वीडियो पसंद आएगी तो लाइक करना।
देखो जैसे ही ब्लास्ट होता है उसके बाद लूज मटेरियल निकाल दिया जाता है, लेकिन जब भी ब्लास्ट के बाद जो सरफेस ऊपर होता है उसका जो सॉइल थोड़ी लूज हो गई होती है, जो स्टोन बड़े बड़े पत्थर होते हैं, रॉक होते हैं, वो लूज हो गए होते हैं, तो उनको एक मतलब सेफली नीचे काम करने का एरिया बन जाए जहाँ नीचे गिरे नहीं, इसलिए क्या किया जाता है रॉक बोल्टिंग। मतलब लूज चीज़ को अगर चीज़ किसी में घुसा दो।